स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Indian Gautam में। दोस्तों, मैं पिछली वीडियो में आपको बताया था लहरियासराय से saharsa के बीच चलने वाली डेमो स्पेशल train की समय सारणी।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Saraigarh से लहरियासराय के बीच चलने वाली डेमो स्पेशल train की समय सारणी और कितना train है और कितने बजे किस स्टेशन पे पहुंचती है, ये सभी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अभी तक आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमें भी सपोर्ट मिलता रहे।
तो करना।
अरे भाई, भाई समझ के बोल रहा हूँ यार।
तो पहली पैसेंजर train की बात करें तो train नंबर जीरो पचपन चौवालीस जो कि Saraigarh से सुबह में सात बज के पंद्रह मिनट में खुलती है और nirmali सात बजकर सैंतीस मिनट में पहुंचाती है। यहाँ पे इस train का दो मिनट का हॉल्ट है। Jhanjharpur Jn आठ बजकर तेईस मिनट में पहुंचाती है और यहाँ भी दो मिनट का हॉल्ट है। सकरी दस बजकर आठ मिनट में पहुंचाती है, यहाँ भी दो मिनट का हॉल्ट है। darbhanga ग्यारह बज के दस मिनट में और यहाँ पे पाँच मिनट का हॉल्ट है। ग्यारह बजकर तीस मिनट में लहरियासराय फाइनली पहुंचाती
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
है। अब train नंबर दूसरा जीरो पचपन अड़तालीस जो कि Saraigarh से दोपहर में एक बज के पाँच मिनट में खुलती है और nirmali एक बजकर पच्चीस मिनट में पहुंचाती है, दो मिनट में का हॉल्ट है यहाँ पे। झंझारपुर दो बजकर अठारह मिनट, यहाँ भी दो मिनट का हॉल्ट है। सकरी तीन बजकर बारह मिनट और दो मिनट का हॉल्ट है। darbhanga चार बजकर पचपन मिनट में पहुंचाती है और यहाँ पे पाँच मिनट का हॉल्ट है। लहरियासराय फाइनली शाम में पाँच बजकर पंद्रह मिनट में पहुंचाती है।
रुको जरा, सबर करो।
train नंबर तीसरा और ये जीरो पचपन छियालीस जो कि रात में आठ बजकर सत्तावन मिनट में Saraigarh से खुलती है और nirmali नौ बजकर उन्नीस मिनट में पहुंचाती है और दो मिनट का हॉल्ट है यहाँ पे। झंझारपुर दस बजकर तेरह मिनट और यहाँ पे दो मिनट का हॉल्ट है। सकरी दस बजकर छियालीस मिनट रात में और दो मिनट का यहाँ पे हॉल्ट है। darbhanga ग्यारह बजकर तीस मिनट रात में पहुंचाती है, पाँच मिनट का यहाँ हॉल्ट है। और लहरियासराय फाइनली ग्यारह बज के पचपन मिनट में रात में पहुंचाती है। तो ये रहा Saraigarh से लहरियासराय तक की train जो कि तीन train है दिन में।